सर, रूस-यूक्रेन युद्ध के ताजा हालात क्या हैं? साथ ही हम ये भी जानना चाहेंगे कि Zelensky क्यों Israel के साथ और Putin क्यों Palestine के साथ खड़े हो गए?
नीरज जी, रूस यूक्रेन का आ, जैसे हम हमेशा कहते रहे हैं कि बहुत ज़्यादा कुछ नहीं हो रहा है और अभी जो सात तारीख से जो ये पिछले पाँच दिन के हालात हैं, छठा दिन का आज है Israel में, उसने टोटली इसको ढक दिया है, ओवर शेडो कर दिया है यूक्रेन और रूस की लड़ाई, और जो एक चिंता का विषय बन गया है यूक्रेन के लिए। उसको लग रहा है कि अब जो है नाटो और अमेरिका उधर ध्यान देंगे और यूक्रेन की तरफ ध्यान नहीं देंगे। रूस तो रूस के लिए एक बहुत फ़ायदे की चीज़ हो गई है, क्योंकि अब उसने नाटो को, वेस्ट को और अमेरिका को दो फ्रंट पर उसका ध्यान कर दिया है, Israel की तरफ, Israel और उधर गाजा पट्टी में, और इधर जो है आ, अपने यहाँ जो यूक्रेन के ऊपर है वहाँ से काफ़ी कुछ उधर चला गया है। तो ये जो है मेरे ख्याल से एक अचीवमेंट है जो अगर आ, रूस के लिए कि ये ध्यान इस तरह बढ़ गया है। और जो आप देख रहे हैं कि सामान, लड़ाई का साजो सामान भी वहाँ पहुँच रहा है, वहाँ जाना है, तो इतना ज़्यादा अगर दोनों फ्रंट पर तो किसी के लिए भी मुश्किल होता है। और हमास ने की वजह से जो है आ, अगर वहाँ बढ़ जाता है, हिजबुल्लाह हमास दोनों दो फ्रंट खोल देते हैं, तो वहाँ पर ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा अमेरिका को भी और जो बाकी देश हैं नाटो के। एज it is ये अमेरिका में सीनेट में ऑलरेडी डिफरेंस हैं कि यूक्रेन को इतनी मदद देना है नहीं देना है। छः बिलियन डॉलर की बात की थी बिडेन ने, जो कि अभी तक नहीं हो पाया है क्योंकि सीनेट से अप्रूवल नहीं हुआ है अभी तक, और आगे भी मदद देने के मूड में नहीं है रिपब्लिकन्स, जो कहते हैं कि अमेरिकन टैक्स पेयर से जानना चाहते हैं कि उस वहाँ कुछ हो क्या रहा है, कोई फ़ायदा ही नहीं हो रहा है, बल्कि हम अपना नुकसान किए जा रहे हैं। तो इस वजह से जो है वहाँ पर आ, ये चीज़ आ रही है और ये नुकसान यूक्रेन का हो रहा है इसमें। जहाँ तक लेटेस्ट है, दो दिन एक दिन पहले का रूस ने जो है ये अद्विका टाउन में जो है क्लोजिंग कर लिया है उसके ऊपर, और लग रहा है कि उसके जल्दी वहाँ पर उसका कब्जा हो जाएगा। खेरसोन और बाकी जगहों पर उसने काफ़ी मोटर से, आर्टिलरी गन से, ड्रोन से काफ़ी कुछ उसने वहाँ फायरिंग की है। और जो Putin हैं, उन्होंने बोल रखा है कि अगर वेस्टर्न नेशंस का मदद कम होता है या नहीं होता, हम तो यूक्रेन पर तुरंत कब्जा कर सकते हैं, यूक्रेन कुछ नहीं कर पाएगा। और वास्तव में यूक्रेन के पास कमी तो है आर्म्स अम्यूनिशन की। <clears throat> परसों ही दो दिन से लगातार Zelensky यूरोप कंट्रीज से बात कर रहे हैं, नाटो में गए थे वो, वहाँ मिले हैं सेक्रेटरी जनरल से, और जहाँ उन्होंने, जहाँ पर उनको बताया गया कि नहीं मदद जारी रहेगी। तो ये जो चीज़ें हैं असर डाल रही हैं वहाँ की युद्ध पर। ग्राउंड पर वहाँ पर बहुत कुछ नहीं हो रहा है। यूक्रेन ने जो है ज़रूर दावा किया है कि 36 ड्रोन अभी फायर किए थे रशिया ने उनके ऊपर, जिसमें उसने 27 गिरा दिए हैं। तो ये चीज़ें लगातार आ रही हैं। ड्रोन वॉरफेयर ही ज़्यादा चल रहा है, आर्टरी वॉरफेयर ज़्यादा चल रहा है। ओडेसा और मिकोलाइव खेरसॉन में जो है आर्टिलरी फायर और मिसाइल फायर, ड्रोन से काफ़ी फायर जो है काफ़ी कुछ चल रहा है। और तकरीबन जहाँ तक यूक्रेन का सवाल है, वहाँ पर करप्शन के चार्जेज अभी भी आ रहे हैं, खास करके डिफेंस में। दो वेरी बहुत सीनियर ऑफिसर जो हैं डिफेंस के, उनके ऊपर अभी जो है इंक्वायरी चल रही है कि उन्होंने करप्शन किया है, जो पैसे आ रहे हैं और सामान लेने में। हालांकि जर्मनी ने ज़रूर बोला है कि वो तकरीबन सिक्स मिलियन डॉलर का मिलिट्री एड अभी देगा, जिसमें पैट्रियट मिसाइल और आ, कुछ रॉकेट्स और बाकी वेपन शामिल हैं। इंग्लैंड ने भी बोला है कि तकरीबन 122 मिलियन डॉलर का मिलिट्री एड देगा यूक्रेन को। और अमेरिका ने अभी दो दो सौ मिलियन डॉलर बोला है देगा, लेकिन जब तक सीनेट से अप्रूवल नहीं होता आ नहीं पाएगा। तो अभी कब, कब मिलता है, क्या मिलता है, अभी कहाँ नहीं जा सकता। वहाँ पर रशिया रूस ने जो है जैसे अपनी अटैक स्ट्रेटजी अभी बदली है, जहाँ पर उसने जहाँ तक कब्जा किया हुआ है वहाँ पर उसने माइनिंग शुरू कर दी है, <clears throat> mines लगाना, और जो माइन कैजुअलिटीज बहुत हो रही हैं। यूक्रेन के जो टैंक्स हैं, बाकी गाड़ियों की, पर्सनल की भी, इनफैक्ट यूक्रेन ने अभी कंपलसरी कर दिया है कि जो विमेन हैं उनके, जो ऑलरेडी मेडिकल ग्रेजुएट्स हैं या फार्मासिस्ट हैं, वो, वो भी आ, वो जो एनलिस्ट होंगी, क्योंकि उनको डॉक्टर्स की और बाकियों की कमी पड़ गई है वहाँ पर। तो ये जो रशिया का जो स्ट्रेटजी है अब विंटर स्ट्रेटजी में शिफ्ट हो रही है, क्योंकि अब वहाँ विंटर सेट इन हो रहा है और उसकी लड़ाई वो उस पर ध्यान दे रहा है कि कहाँ पर कैसे लड़नी है।
रूस ने जहां कमज़ोर पाया है अपने ट्रुप्स को उसने रोटेट भी किया है। जैसे उनकी जो <clears throat> दो सौ इक्यानवी ब्रिगेड है और जो इकहत्तरवीं मोटराइज्ड राइफल रेजिमेंट है, उनको जो है उसने चेंज किया है, अदला बदली की है, क्योंकि ये दोनों जो उनकी रेजिमेंट्स थी वो जो है, जो इन्फेंट्री वे मोटराइज्ड रेजिमेंट्स थी, वो यूक्रेन के सामने हार गई थी, लगभग हार रही थी या हार गई थी। उनको जो है चेंज हो दूसरी जगह पर भेजा जा रहा है और दूसरी बटालियंस चेंज की जा रही है। तो अपनी स्ट्रेटजी रूस भी बदल रहा है और अगर हालात ग्राउंड पर तो कोई अभी आगे नहीं बढ़ रहा है, नुकसान अभी भी चल रहे हैं। पहले यूक्रेन पर ज़्यादा जोर दे रहा था, कीव या यूक्रेन, उस पर यूक्रेन ज़्यादा जोर दे रहा था क्रीमिया के ऊपर, लेकिन क्रीमिया पर अब जो है कुछ दिनों से वो ज़्यादा कुछ नहीं कर पा रहा है। तो अभी जो है ओवरऑल सिचुएशन वहीं की वहीं है, कोई कुछ ज़्यादा नहीं कर पा रहा है। एंटी टैंक मेजर्स ज़रूर यूक्रेन ले रहा है, एंटी टैंक जो माइंस हैं उनको निकालने के लिए, क्योंकि वो इसी वजह से <clears throat> आगे नहीं बढ़ पा रहा है। विंटर सेट इन हो जाएंगे तो और मुश्किल हो जाएंगे हालात, उस समय सिर्फ ये मिसाइल और <clears throat> ड्रोन वारफेयर ही ज़्यादा चलेंगे। तो आज की जो हालात हैं ये आ, वेस्ट का ज़रूर, अमेरिका का आ, फोकस उधर ज़्यादा हो गया है और यूक्रेन को भाग दौड़ना पड़ रहा है या लोगों की गुहार लगानी पड़ रही है अपने मदद के लिए, और रूस जो है ज़रूर इसको फ़ायदा उठाएगा।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।